लादे लादे जै मता हुदी दोस्तों कैसे हैं आप سबी उमीद करती हूं आशा करती हूं आप अच्छे हो पोजंतों जैसे कि आप सब इजानते हैं नमरात्रे चल रहे हैं तो आज हम आपनी वीडियों भ्यागytes जा कथा क्या है दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात बोलूंगे अगर आप हमाई चैनल पे नए होता सब्सक्राइब कर दीजेगा विद बेल के साथ माच चंद घंटा का सुरूप सौमेता एवम शांती से भरापूर होता है माच चंद घंटा और इनकी सवारी श जाती है नौ दिनों तक चननले वाली नवरात्तिके दौराण मां कि नौ रूपों की पूझा की जाती है माच चंद घंटा राक्ष सोख वज्ष करने के लिए वीजानी जाती है मानिता है कि वह अपने भक्तों के दुखों को दूर करती है इसलिए उनके हातों में धनुष, त्रिशूर, तलवार और गदा होती है देवी चंद घंटा के सर पर घंटे के अकार का अर्ध चंद नजर आता है इसी वज़े से श्रदाल उन्हें चंद घंटा कहकर बुलाते हैं जानिये नवरात्री के तीसरे दिन की पूज़ा विधी व्रत कथा क्या है पूज़ा विधी नवरात्री के तीसरे दिन माता दुर्गा के चंद घंटा स्वरूप का विधी विधान से इस मंत्र ओम देवी चंद घंटाय नमहा का जाप कर राधना करनी चाहिए इसके बाद मा चंद घंटा को सिंदूर, अक्षत, गंड, धूप, पुश्प और अर्पित करें आप देवी मा को चमेली का पुश्प अथवा कोई भी लाल फूल अर्पित कर सकते हैं साथ ही साथ दूट से बनी किसी मठाई का भोग लगाएं पूजा के दोरान दुर्गा चलिसा का पाट और दुर्गा आर्ति का गान करें इनकी कथा क्या है दोस्तों जानेंगे मा चंद घंटा असुरों के विनाश है तुमा दुर्गा के तृत्ते रूप में अव्तरित हुई होती है जो भयंकर देते सेनाओं का संघार करके देवताओं को उनका भाग दिलाती है भक्तों को वांचित फर दिलाने वाली है आप संपून जगत की पीड़ा का नाश करने वाली है जिससे समस्त शास्त्रों का ग्यान होता है वह मेगा शक्ति आप ही है दुर्गा भव सागर से उतारने वाली भी आप ही है आपका मुख, मंद, मुसकान, सेसुशोबित, निर्मल, पून्चंद्रमा के विम्ब के अनुकरन करने वाला और उत्तम सुवर्ण की मनोहर कांती से कमनिये है तो भी उसे देखकर महिशासुर का कोकरोद हुआ और सहसा उसने उस पर प्रहार कर दिया यह बड़े अश्चरिय की बात है कि जब देवी का वही मुक्रोद से युक्त होने पर उदे काल के चंद्रमा की भाती लाल और तनी हुई भाओं का कारण विकलाल हो उठा तब उसे देखकर जो महिशासुर के तुरन निकल गए यह उससे भी बढ़कर आश्चरिय की बात है क्योंकि क्रोद में भरे हुए यम्राज को देखकर भला कौन जीवित रह सकता है देवी आप प्रसन हो और मात्मा सरूपा आपके प्रसन होने पर जगत का अभियुद्य होता है और कोद में भर जाने पर आप ततकाल ही कितने कुलों का सरनाश कर डालती है यह बात अभी अनुभव में आई है क्योंकि मही शासुर की ये विशाल सेना शन भर में आपके कोप से नश्ट हो गई है कहते हैं कि देवी चंगंटा ने रक्षस सम्हों को संगार करने के लिए जैसे ही धनुष की टंकार को धरावे गलगन में गुजा दिया वैसे ही मा के वाहन सिंग ने भी दहार ना अरम कर दिया और माता फिर घंटे के शब्द से उस धनी को और बड़ा दिया जिससे धनुष की टंकार सिंग का दहार और घंटे की धनी से संपूंड इशा ये गुज उठी उस भैंक का शब्द वै अपने प्रताब से वै देते समू को संघार कर वजय हुई तो दोस्तों ये थी हमाई छोटी सी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजे शेयर कीजे कमेंड कीजे मिलते हैं अपनी एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के सा तब तक के लिए खुश रहिए सुस्त रहिए मस्त रहिए रादे रादे जैमा तदी